अटल जी को स्रध्धान जली देने के लिए उपस्तित हुए अटल जी के जीवन के बारे में इनके जीवन के प्रसंगों के बारे में बहुत सारी बाते बताई गई मुझे मेरे जीवन में अटल जी के साथ बहुत नद्दिक से काम करने का मौका नहीं मिला सिर्फ एक बार वो गांधी नगर में चुनाव लड़े थे तब मैं इनका चुनाव इन्चाज रहा मगर बदपन से अतल जी को देखते रहें, सुनते रहें और जैसे पार्टी के करोडों कारे करता है अतल जी को सुनकर अपने जीवन के रास्ते में कही सारी कट्नियाई को सुलजाते थे वो मवका मुझे ज्रूर मिला अतल जी बहु मुख्य प्रतिभा के धनी थे एक अजाद सत्रुरादनेता होने के साथ साथ हिंदी साहित्य के बहुत बड़े साहित्यकारों में सुमार हो पाए इस तरह के सम्विद अन्शिल कभी थे स्वभावगत पत्रकार एक प्रखर वक्ता देश भक्त राजनेता जागरुक सांसद और पार्टी को कभी अपने सिध्धान्तों से इधर उधर नहोंने देने वाला पार्टी का अन्देता चाहूँ मैं एक बात को जरूर देश के सामने रखने चाहता हूँ अटल दी जन्संग के स्थापक सदस्व में से एक जन्संग में से अपातकाल के खिलाप लड़ने के लिए जन्ता पार्टी बनी और जब जन्ता पार्टी बनने के बाद सिधान्तों का सवाल आया विचारदारा का सवाल आया तनीक भर भी देर करे बगर उन्होंने भारती जन्ता पार्टी की स्थापना करी और भारती जन्ता पार्टी के वो स्थापक सदस्व में एक जन्मजात देश भक्त नेता कई सारे जीवन की घटनाए उनकी मक्कमता उनकी दूरदर्सिता और उनकी देश भक्ति को बताती हैं न केवल अपनी पार्टी के लोग बहुत सारे दले के लोगों ने भी इसको एकनोलेज किया जब युएन के अंदर कास्मिर्क में भारत का पक्स रखने का समय आया तब उस वक्त के प्रधान मंत्री कॉंग्रेस पाइटी से हुआ करते थे प्रदान मंत्री जी ने अटल बिहारी बादपई जी को भारत का पक्स रखने के लिए विपक्स के नेताय न्याते भेजा ये बताता है कि अटल जी का व्यक्तित तो किस प्रकार चाथा कारगिल को देश का कोई बच्चा भी भूल नहीं सकता सिमाओ की मर्यादा तोड़े बगर अटल तरीके से मक्कमता से पाकिस्तान के करारा जवाब देने की उनकी जो पोखरण का परमानु विस्पोट और दुनिया में भारत को अपना स्थान दिलाने के लिए जो घवरव दे बांगलादेश की लड़ाई को पाटी की सिमाओं से उपर उठकर एक राष्ट भक्त नेता कैसा स्टेंड ले सकता है वो स्टेंड भी अटल जी ने बांगलादेश की लड़ाई के वक्त लिखा और जब इमर्जनसी आई काफी लोग इदरू-दरू है अटल जी अटल रहे आपातकाल के खिलाब एक ध्रड लड़ाई पूरा समय लड़कर इस पर विजय प्राप्ट करने वाले प्रखर योद्डाओ में से एक अटल जी थी मित्रो आज अटल जी के जाने से न केवल भारती जनता पार्टी के मगर देश के सार्वजनिक जीवन में जो रिक्तता खड़ी हुई है मैं नहीं मानता लंबे समय तक ही शिरिक्तता को पूर्णा भरना हम सब के लिए संभव होगा और पूरे देश के सार्वजनिक जीवन को बहुत बड़ी शती अटल जी के नरहने से होगी मगर मैं मानता हूँ कि अटल जी के विचारों पर चलने का सभी ने यहां पर इच्छा व्यक्त करी है मैं भी मानता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी का हर कारेकरता वो ही विचारधारा पर चलेगा वो ही विचारधारा के रास्ते पर चलेगा, जीस विचारधारा पर अटल जी पुरा जीवन चलेगा। आज सर्वदलिय सर्वजनिक सर्धानजली सभा प्राथना सभा यहां पर भारतिय जनता पार्टी के निमंत्रन पर आहूत हुई है। रदय से देश के सभी दलों के नेताओं का और बहुत सारी संस्ताओं जिनके सोक संदे समय मिले हैं, उनके रदय से भारतिय जनता पार्टी की और से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, कि हमारे दूख की घड़ी में आपने हमारे साथ खड़ा रहकर हमें धाढ़स बदाई हैं। अटल जी का परिवार इनके लिए भी एक अपूर्णी अक्षती हुई है, मैं अटल जी के परिवार को भी बहुत मन से कहना चाता हूँ, कि अटल जी ने भारतिय जन्ता पार्टी के लिए जो किया है, हमारी पार्टी हमेशा के लिए अटल जी के परिवार की रूनी रहेगी और प्रभू आपको इतनी सक्ति दे कि इतना बड़ा सदमा सहन करने की आप सब में ढाड़स बदी रहे फिर एक बार देज भर से करोड़ों लोगों ने पत्र द्वारा, संदेश द्वारा, पत्र पत्रिकाओ द्वारा, दूरदर्शन द्वारा, अलग-अलग चैनलों के द्वारा अटल जी के प्रती जो समवेदना व्यक्त की है वो सभी का पार्टी के और से धन्यवाद करकर मैं मारी बात को समाप्त करता हूँ गुंदे महत्रम